और एक और इस बीच बड़ी खबर में आपको बताएंगे मतुरा में शुरकेशन जन्म घुमी शादी इदगाह शाही इदगाह विबाद में केस में आज बड़ा दिन है शाही इदगाह में सर्वे वाली याचिकपराच सुप्रीम कोर्ट में एक बर फिर सुनबाई होने वाली है पिछली सुनबाई में मतुरा में शाही इदगाह के सर्वे पर सुप्रीम कोर्ट ने अगले आदेश तक रोक लगा दी थी अब आज एक बार फिर इस मामले में सुनवाई होनी है जो दूसरा पक्ष है उसने वक्त की मांग की थी और सुप्रिम कोट ने हाला कि वक्त दे भी दिया था लेकिन अलाहबाद हाई कोट ने इदगा सर्वे का जो आदेश दिया था वो सुप्रिम कोट में जाकर वहां से रो जितके विवादित पारिसर को कोट कमिशनर सर्वे कराने का आदेश दिया था लेकिन इस आदेश पर रोक लगाती वे सुप्रिम कोट ने कहा था कि पूरे मामले की सुनवाई हाई कोट में जारी रहेगी लेकिन कोट कमिशनर की न्युक्ती पर अंतरिम रोक लगी रहेगी लेकिन आज इस केस के लिए एक बड़ा दिन है सुप्रेम कोट में आज सर्वे के लिए कमिश्णर की नुक्ती पर फैसला होना पैमाना जा रहा है और अब आपको ग्राफिक्स के जरी समझाते हैं कि अभी श्रीकृष्ण जन्मभूमी और शाही इदगाह विवाद में आखिर क्या चल रहा है मतुरा में शाही इदगाह मस्जिद में सर्वे पर फिलहाल रोक लगी हुई है पिछली सुनवाई में 16 जन्मभरी को सुप्रीम कोट ने ASI सर्वे पर रोक लगा दी थी मतलब इलाबाद हाई कोट के फैसले पर सुप्रीम कोट की तरफ से रोक लगा दी गई थी अब दरसार 14 जन्मभर को इलाबाद हाई कोट ने परिसर के सर्वे को मंजूरी दे री थी पिछली सुनवाई में सुप्रीम कोट ने ये का था कि हाई कोट में केस की सुनवाई जारी रहेगी साथ ही सुप्रीम कोट ने ये भी कहा था कि सर्वे के लिए कोट कमिशनर की नियुक्ती पर फिलाल अंतरिम रोक भी जारी रहेगी तो ये पूरा मामला है फिलाल क्या आप देच है आपको बताया अब देखे मथुरा में शाही इदगा को लेकर हिंदू पक्ष का दावा क्या है ये करके आपको ग्राफिक्स के मदद से हम समझाते हैं कि आखिर हिंदू पक्ष क्या कहता है हिंदू पक्ष इसमें कहता है कि शाही इदगा मस्जिद में मंदिर होने के कई प्रमान मौजूद हिंदु पक्ष का डावा ये है कि शाही इद्गह में हिंदु स्थापना स्थापत्य कला की काई सुबूत वहां मौझूद है जैसे कि दिवारों पर कमल के चिन है ओम हो और शेशनाग शेशनाक की आकृति भी मौझूद है शाही इद्गह परिसर में स्वास्तिक क suscept के मांग करता है मस्जिद के नीचे केशव देव मंदर का गर्वरे होने का भी दावा किया जाता है वैज्ञानिक सर्वे के बाद ही जो सच है वो सामने आपाएगा और यही वज़र है कि हिंदू पक्ष लगातार दावा कर रहा है कि यहाँ पर सर्वे कराये जाए ताकि जो सच है जो हकीकत है वो सामने आजाए लेकिन मस्जिद परिसर में ऐसे कोई चिन्ह या आकरिती मौजूद नहीं है यह मुस्लिम पक्ष का कहना है हम फिलाल यह आपको दिखा रहे देखें यहाँ पर यिद्गा में कमल ओम शेशनाग का निशान मौजूद है यह हिंदू पक्ष कहता है मुस्लिम पक्ष क्या कहता है मस्जिद में इस तरह की कोई आकरिती नहीं है दोनों पक्षों के अपने अपने दावे हैं और इसी लिए हिंदू पक्ष इस पाथ पर अड़ा है कि सर्वे कराया जाए परिसर का तब जाकर जो सचाई है वो सामनी आएगी लेकिन मुस शाही इद्गा विवाद दरसल साधे 300 साल पुराना है विवाद दरसल 13.37 एकर जमीन पर मालिकान हक से जुड़ा हुआ है हिंदू पक्ष ने शाही इद्गा मस्जित को हटाने की मांग किये और जमीन को श्रिक्रश्वन जन्मभूमी को देने की मांग भी हिंदू पक्ष कर हिंदू पक्ष का शाही इद्गा मस्जित को अवैद तरीके से बनाने का आरोफ है हिंदू पक्ष ने 12 अक्टूबर 1968 को हुए समझोते तक को अवैद बताया है यहां ये भी आपको बता दे कि श्रिक्रश्म जन्मभूमी के पास 11 एकर जमीन का मालिकाना हक है शाही झाल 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 झाल